Hi guys welcome back to chemical videos. आज के इस छोटे से वीडियो में आप देखने वाले कैसे आप अपने घर में सिर्फ पाँच मिनट के अंदर ceiling fan को क्लीन करके बिल्कुल इसका रिजल्ट नया जैसे ला सकते हैं। इसका क्लीनिंग का प्रोसेस इतना सिंपल है कि आप भी वीडियो को एंड तक देखने के बाद आप भी अपने घर के ceiling fan को बहुत आसानी से क्लीन कर लेंगे। और अगर आप स्टेप टू स्टेप फॉलो करेंगे तो आपका भी क्लीनिंग का रिजल्ट मेरा जैसे आया है वैसे ही आएगा। गाइस देखिए, सबसे पहले ceiling fan में ना बहुत एक्सट्रीम लेवल का डस्टिंग हो जाता है, तो सबसे पहले आपको अच्छे से डस्टिंग करना ज़रूरी है। अगर आप किसी भी टाइप के ब्रश का यूज़ करते हैं तो उसके बाद भी आपको एक बार Microfiber cloth या जो भी क्लोथ आपके पास अवेलेबल हो, टॉवल, उससे आपको एक बार अच्छे से वाइप करना पड़ेगा, तभी जाके आपका अच्छे से डस्टिंग हो पाएगा। क्योंकि ceiling fan में गंदगी एक्चुअली डस्टिंग के वजह से ही होता है। और ध्यान रखिएगा, अगर आप ceiling fan को टाइम टू टाइम क्लीन नहीं करते हैं तो डस्टिंग की वजह से आपका ceiling fan में, ceiling fan का ब्लेड में जो है जंग भी पड़ सकता है। और इवन अगर आप बहुत दिनों तक ऐसे ही गंदगी छोड़ देंगे तो आपका fan का स्पीड भी कम हो जाएगा। और इवन पंखे में अगर इतना ज़्यादा धूल हो जाता है तो जब भी आप इसको ऑन करिएगा और जब भी ये fan घूमेगा तो इसका नीचे धूल भी गिर सकता है, जो कि किसी का आंखों में जा सकता है, बालों में जा सकता है, हेयर फॉल, आइस में कुछ देर तक लहरना, ये सारा प्रॉब्लम भी हो सकता है। इसीलिए fan को टाइम टू टाइम क्लीन करते रहना भी बहुत ज़रूरी है। लेकिन जब आप डस्टिंग कर रहे हो उस टाइम पे याद रखिएगा, आपको बहुत स्लोली डस्टिंग करना है, बहुत हैंड को बहुत फास्ट मूवमेंट के साथ नहीं डस्टिंग करना है। fan को पहले ऑफ करके पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा, उसी के बाद डस्टिंग का काम को भी स्टार्ट करिएगा। अब मैंने यहाँ पे एक ऑल पर्पस क्लीनर ले लिया जिसका नाम है किट्रिक ऑल पर्पस क्लीनर। ये क्लीनर मेरा बहुत फेवरेट है बिकॉज ये मेरा क्लीनिंग का काम को बहुत आसानी से कर देता है। ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, आपको अमेजन फ्लिपकार्ट में बहुत इजीली मिल जाएगा। और इसका यूजिंग प्रोसेस भी बहुत सिंपल है। आपने देखा मैंने आधा ढक्कन से भी कम लिया था, करीबन 10 एम एल से भी कम लिया था और एक लीटर पानी था। तो आपको ऐसे ही मिक्स कर लेना है। इसके बाद तावल का एक कोना ये डाइल्यूशन के साथ गीला कर लेना है। ध्यान रखिएगा दोस्तों कि आपको तावल को बहुत ज़्यादा गीला नहीं रखना है। तावल का सारा ऑलमोस्ट एक्सेस वाटर को आपको निचोड़ के बाहर रख देना है, फिर ही आपको fan में अप्लाई करना है। fan में आपको बस इस तावल से हल्के हाथों से रब करना है, देखिएगा आपका fan क्लीन हो जाएगा। और fan को ऐसे रबिंग करने के टाइम पे आप जहाँ पे रबिंग कर रहे हैं एक जगह पे रब करिए और एक हाथों से fan को पकड़ के रखिए ताकि fan में किसी भी टाइप का लूज कनेक्शन ना हो जाए। और fan को क्लीन हमेशा ही बहुत हल्के हाथों से करिएगा। सिर्फ पाँच मिनट के अंदर इस प्रोसेस से आपका fan क्लीन भी हो जाएगा और fan में किसी भी टाइप का कोई दिक्कत भी नहीं आएगा। सेम इसी प्रोसेस से मैं fan का तीन ब्लेड को ही क्लीन कर लूँगी, हल्के हाथों से रबिंग करूँगी और एक हाथों से fan का ब्लेड को पकड़ के रखूँगी। और इसके बाद मैं fan का सेंट्रल और मैं fan का fan को जो पकड़ के रखा है, जो होल्डर में, उसको भी क्लीन कर लूँगी। गाइस यहाँ पे आपको टॉवल को दूसरी या तीसरी बार गीला करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर आपको ज़रूरत पड़ता है तो ध्यान रखिएगा कि एक्सेस वाटर को निकाल के ही करिएगा, क्योंकि यहाँ पे fan का सारा मेन वायर है तो यहाँ पे fan बिल्कुल भी गीला नहीं रहना चाहिए। बस आपको टॉवल को हल्का गीला करके बस थोड़ा सा रब कर देना है ताकि होल्डर भी साफ हो जाए। और जैसे ही लगे कि आपका fan पूरा साफ हो चुका है, उसके बाद आप एक ड्राई क्लीन Microfiber cloth से सारे fan को एक बार और एक बार डस्टिंग कर लीजिएगा, बिकॉज डस्टिंग करने के बाद, रब करने के बाद भी थोड़ा बहुत डस्टिंग डस्ट रह ही जाता है। इसी के लिए उसके बाद अगर आप एक क्लीन ड्राई Microfiber cloth से डस्टिंग कर लेते तो आपका fan पूरे तरीके से साफ हो जाएगा। गाइस आपको मेरा ये ceiling fan का क्लीनिंग का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करिएगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much.